How to fix
Samsung S71.
Incoming call volume problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है incoming call volume problem solve कैसे कर सकते हैं। कई बार दोस्तों क्या होते हैं, Incoming Call Volume बहुत ही ज़्यादा लो होते हैं या फिर अच्छे से नहीं आते हैं अब तक, ठीक है, या फिर किसी भी तरीके का Incoming Call Volume problem हो सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपको यहाँ पे Problem Solve करना है तो इस वीडियो को अंत तक देखें, जो भी मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। Incoming Call के, Incoming Call Volume के रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। Incoming Call Volume problem हो रहा है तो आप सबसे पहले क्या कीजिएगा, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, सिम कार्ड को इजेक्ट कीजिए और इंसर्ट कीजिए, ठीक है। यानी कि आपको क्या करना है, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर पे निकाल लेना है। सिम इजेक्टर की मदद से आप सिम कार्ड को बाहर पे निकाल लीजिए, उसके बाद दोस्तों उसको अंदर पे बढ़ लीजिए, ठीक है। तो ऐसा करके देखिए एंड then check कीजिए कि आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व होता है या नहीं होता है। अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है कॉल वॉल्यूम पे तो जब कॉल कर रहे होते हैं तब आप अपने वॉल्यूम को इंक्रीज़ कीजिए, इससे भी दोस्तों आपको, अ, जो है वॉल्यूम लाउडर सुनाई देगा, ठीक है। जब कॉल कर रहे होते हैं तभी आपको कॉल वॉल्यूम, अ, यहाँ पे इंक्रीज़ करना होता है, ठीक है। फ़िलहाल अभी आप करोगे तो आपका म्यूज़िक वॉल्यूम ही इंक्रीज़ होगा, लेकिन जब आप किसी से बात कर रहे होते हैं तभी आपको पावर, अ, यहाँ पे वॉल्यूम बटन आप क्लिक करना है, ठीक है। अगर कॉल वॉल्यूम बहुत ही धीरे हो रहा है तो आप उससे इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट पर जाते हैं। नेक्स्ट पर दोस्तों आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। ऐप्स पर क्लिक करना है। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे जो है आ जाना है और आपको सर्च करना है फ़ोन सर्विस। तो ये रहा दोस्तों फ़ोन सर्विस। तो फ़ोन सर्विस में जाइए, स्टोरेज पे क्लिक कीजिए। स्टोरेज पे क्लिक करने के बाद क्लियर डेटा पर क्लिक कीजिए, ओके कर दीजिए, डेटा क्लियर हो जाएगा। डेटा क्लियर होने के बाद सारे परमिशंस आप अलाउ कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको जाना है जनरल मैनेजमेंट पे एंड then आपको क्लिक करना है रीसेट और उसके बाद जाना है reset network setting. Dual SIM है तो सिम को सेलेक्ट करें और यहाँ पे रीसेट पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। रीसेट पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको पासवर्ड पूछा जाएगा, मोबाइल पासवर्ड भर दीजिए। मोबाइल पासवर्ड भरने के बाद आप बैक कीजिए, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, सारे एप्लीकेशंस को क्लोज़ कर दीजिए, क्लोज़ ऑल पे क्लिक करके, ठीक है, यहाँ पे। एंड then आप चेक करके देखें, कॉल कीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो जाइए सेटिंग पर, एक बार मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन को स्विच करने की कोशिश करें, ठीक है। नेटवर्क यहाँ पे स्विच कीजिए, जैसे कि टू जी थ्री जी कनेक्शन से आप उसको स्विच कर सकते हैं। थ्री जी पर कनेक्ट कीजिए, थ्री जी काम नहीं कर रहा है, टू जी, टू जी के बाद फोर जी, ठीक है। इससे नेटवर्क रिफ्रेश होते हैं। साथ ही साथ एक्सेस पॉइंट नेम पर जाइए, ठीक है, आपकी ए पी एन सेटिंग, और उसको भी एक बार रीसेट कीजिए। तो यहाँ पे रीसेट करने के लिए आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके आपको रीसेट कर देना है। रीसेट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे बैक करें। बैक करने के बाद दोस्तों चेक करके देखें कि incoming call volume problem solve हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो सॉफ्टवेयर अपडेट कीजिए, ठीक है, सॉफ्टवेयर अपडेट कीजिए। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद आपका incoming call problem, incoming call volume का अगर प्रॉब्लम रहेगा तो डेफिनेटली और हंड्रेड परसेंट यहाँ पे फिक्स्ड हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने incoming call volume problem solve कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर को अपडेट ज़रूर से कीजिएगा। By any chance software update करने के बाद भी काम नहीं कर रहा है तो जनरल मैनेजमेंट पे जाइए और रीसेट पर क्लिक करके आपको फैक्ट्री डेटा रीसेट करना है और फैक्ट्री डेटा रीसेट करने के बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड पूछा जाएगा तो पासवर्ड भर दीजिए और फैक्ट्री डेटा रीसेट हो जाएगा एंड then प्रॉब्लम पूरा सॉल्व, ठीक है। लेकिन दोस्तों फैक्ट्री डेटा रीसेट में आपको यहाँ पे प्रीफर नहीं करना चाहूँगा क्योंकि दोस्तों आपको सारे डेटा जो है यहाँ पे खोने का डर रहते हैं, ठीक है। तो आप सॉफ्टवेयर अपडेट तो के यहाँ पे सॉल्यूशन करें। अगर फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो हो सकते हैं जो भी बंदा आपको कॉल कर रहा है उसमें माइक का प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है, माइक का प्रॉब्लम हो सकती है, उसकी वजह से आपको कॉल वॉल्यूम अच्छे से सुनाई नहीं दे रहा हो, या फिर आप किसी टेक्नीशियन की मदद ले सकते हैं, वो भी आपको प्रॉब्लम जो है सॉल्व करके देगा। अगर मोबाइल वारंटी पे है तो आप सर्विस सेंटर जा सकते हैं, फ्री में सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। तो ये सारे चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। Incoming call volume low problem या फिर इनकमिंग कॉल वॉल्यूम प्रॉब्लम हो रहा है तो आप ये सारे सॉल्यूशन की मदद से फिक्स कर सकते हैं। आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.